असलाम लेकुम स्टूडेंट्स चांद अकील है लेक्टर इन इंग्लिश इन हाईर एजूकेशन डेपार्टमेंट बटाज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे FDE Federal Directorate of Education में जो EST की सीट्स अनाउंस होई है उनके बारे में और MK Professions के प्लेटफॉर्म से जो EST English का New Session स्टार्ट होने जा रहा है उसमें मैं आपको complete मेरा बटा गाइड करूँगा इस वीडियो में के eligibility criteria क्या है आप apply कैसे कर सकते हैं और English के लिए अगर आप EST English के लिए apply कर रही हैं तो उसका syllabus क्या होगा उसका paper pattern क्या होगा और आप लोग कहां से त्यारी करें किस तरहां से त्यारी करें तो इंशाला आप लोग अपना return test जो है उसको crack कर सकेंगे एक और बहुत important बात मैं आपको बताता चलो मेरा बटा वो FDE की वीडियो में again and again बताता हूँ क्योंकि बच्चे सबसे ज़्यादा ये कोस्न पूछते हैं बटे ये Islamabad की seats है, Islamabad में ही test होगा, Islamabad में ही interview होगा और Islamabad में ही allocation होगी, तो अगर यहां पे मेरा बटा आप देख सकें, FDE Federal Directorate of Education अगर इस जॉब को आपने सर्च करना है, इस पे apply करना है, तो इसकी जो website है, वो अलाइदा से है, वो FPSC की website नहीं है, बलके वो FBICE पे आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी तो इसमें आप देखें जी, eligible persons can apply online at FBICE, ये मेरा बटा FBICE ये website है, ये link यहां पर दिया हुआ है, यहां पर जाकर आप अपने जो application है, उसको submit कर सकते हैं अब इसकी अगर हम details की बात कर लें तो online apply होगा, और FBICE पे आप जाएंगे application, वहां पर मेरा बटा चलान download करेंगे, चलान fill करेंगे, उसको pay करेंगे, और उसमें मेरा बटा साथ आप अपना form को fill करेंगे, form submit करेंगे, hard copy भेजने की जरूरत नहीं है, और इसके syllabus और recommended books की ब बात करेंगे, eligibility criteria के हवाले से मैं आपको बताता चलो मेरा बटा, कि इसमें education जो है, वो concerned subject में, जैसा कि हम यहां पर discuss कर रहे हैं English को, तो आपका BS English या Masters in English होना चाहिए, relevant subject में आपके 16 years of education होना चाहिए, और English के aspirants को मैं बताता चलो कि इससे कोई फरक नहीं पड़ता, आपक जो Masters या BS है, वो linguistics में है, literature में है, या टेसोल में है, किसी भी मेरा बटा discipline में है, you are eligible to apply, और इसमें जो age limit है, अपर age limit है, वो 30 years है, 25 years मेरा बटा age है, प्लस 5 years general education है, तो 30 years अपर age limit बनती है, और इसी तरह से मेरा बटा अगर हम इसमें बात कर लें, तो यह, यह आप देखे कि जब आप F-22 की मेरा बटा website को open करेंगे, तो यह आपके सामने application form आएगा, और यह यहाँ पे आपके यह वाले जो credentials है, यह मांगे होंगे, यह सारे के सारे आप fill करेंगे, तो इसी तरह से मेरा बटा, यह देखें, इस तरह से यह form fill करेंगे, और इसकी जो last date है, इसकी जो remaining मेरा बटा seats है, वो females की है, 64 almost females की seats है, और इसमें बटे आप यह देख लें, कि यह मैने इसका original ad भी साथ लगाया हुआ है, और इस ad में, अगर English की हम seats की बात कर लें, तो English की जो seats है, वो males और females की alayda alayda seats है, और इसमें आप यह देखेंगे, कि English की अगर हम males की seats की बात कर हैं, तो 5 seats हैं, English की males के हमाले से, यह 14 scales की seats है, elementary school teachers, और female की जो seats हैं, वो 10 हैं, और इसमें आप लोग apply कर सकते हैं, बिटे 19 सेप्टमबर से पहले, so if you are eligible, आप मेरा बिटा 19 सेप्टमबर से पहले पहले apply कर लें, और इसमें MK professions के platform से हमारा new session स्टार्ट होने जा रहा है, और मैं आपको बताता चलो, new sessions के सारी details बताने से पहले, कि ये बात मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, कि relevant subject में आपका जो masters होना चाहिए, या BS होना चाहिए, या 16 years of education, और second division हो, third division apply नहीं कर सकते हैं, और English के लिए मेरा बटा, अगर किसी की third division है, साथ फिर उसके पास वो तो वो मेरा बटा 30 years बनती है, five years general taxation सबके लिए होती है, अब हम आ जाते हैं, इसके मेरा बटा paper के हवाले से, अगर इसके paper pattern की बात कर लें, तो इसके paper में देखें जी, तीन portion है, इसके paper में, पहला जो portion है, वो है subject का, first portion जो है, वो subject का है, यानि अगर हम English की बात कर रहे हैं तो English में literature, linguistics, literary theory, literary criticism, इन में से कितने marks का paper आएगा, 60 marks का, 60% weightage होगी, और इसी तरह से, जो 20% है, वो English grammar का आएगा, यानि English के students को ये edge है, कि उनके subject में से paper 80% आएगा, क्योंकि grammar को English वाले है, तो मेरा बटा subject में ही consider करते हैं, और 20% जो है, वो लिखा जी की होता है, लेकिन हर दफा मेरा बटा, ये paper pedagogy में से ही, professional portion में से ही पूछा जाता है, तो 60% आपका subject होगा, 20% English grammar होगा, 20% pedagogy होगा, ये आप किसी भी subject में apply कर रहे हैं, चाहे आप chemistry में कर रहे हैं, उर्दू में कर रहे हैं, इस्लामियाद में कर रहे हैं, English में कर रहे हैं, और इसके इलाव MK professions के platform से, इसका जो session है, वो 20th September से start होने जा रहा है, और FDE का जो paper है, ये मेरा बटा closing date के बाद, तकरीबन कोई 2 मा का time होता है, date से 2 मा का, उसमें मेरा बटा आपका जो paper है, वो announce हो जाता है, और इसमें देखें जी कि हमारा पूरा session जो है, इसके 5000 charges होंगे, और इसमें paper के जो तीनों portions हैं, वो हम cover कराएंगे, और इसमें 20th September से बिटे ये start होगा, और इसमें देख लें के, अगर मैं यहाँ पे इस लिपस breakup आप लोगों के साथ डिसकस करूं, इंग्लिश का, तो phonetics, phonology, morphology, 2 नंबर, syntax, 5 नंबर, semantics and pragmatics, 4 नंबर, discourse, 4 नंबर, social linguistics, 5 नंबर, literary terms, 5 नंबर, literary devices, 4 नंबर, poetry and poets, 4 नंबर, और इसी तरह से मेरा बिटा, drama and dramatist, 4 नंबर, novelist, 4 नंबर, prose writer and prose, 4 नंबर, और इसके बाद grand test, अब ये जो syllabus breakup है, ये 50 marks कामने बनाया हुआ है, लेकिन यहाँ पे पेपर जो है, वो 60% होगा, और इन्होंने मेरा बिटा, अपनी website पे 50% ही भी increase की, और उसमें से 50 की बजाएं यहाँ से 60 marks का paper बना, और अलहमदुल्ला, NK professions के platform से last time भी बहुत से students ने return भी clear किया, और allocation भी हुई, आप उन बच्चों की details भी हमारे NK professions के Facebook पे और YouTube चैनल पे देख सकते हैं, और मेरा बटा बच्चों का feedback भी आप इस हवाले से देख स आते हैं, तो NK professions को आप लोग join कर सकते हैं, और इंशालला 5000 charges में आपको तीनो जो paper के portions हैं, subject भी, English grammar भी और plus pedagogy भी वो आपको त्यार कराई जाएगी, और registration के लिए, English की registration के लिए आप इस number पर contact कर सकते हैं, 0333-260-5045, thank you very much, stay blessed, Allah Hafiz.